आज यानी कि 10 सितंबर को दुनिया की सबसे फेमस स्मार्टफोन निर्माता कंपनी यानी कि एप्पल अपना नया स्मार्टफोन आईफोन 11 लॉन्च करने जा रही है। स्टीव जॉब्स थिएटर में हो रही इस लॉन्चिंग को एप्पल के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर देखा जा सकता है। इस इवेंट में आईफोन 11 सीरीज के तीन स्मार्टफोन लॉन्च किए जाएंगे, जिनमें आईफोन 11 मैक्स प्रो और आईफोन 11 आर या आईफोन 11 फ़ोन शामिल है। आईफोन 11 सीरीज में आप लोगों को खास कैमरा फीचर मिलने वाले हैं। एप्पल ने अपने आईफोन में बदलाव करते हुए इस बार चौकोर शेप का कैमरा अपनी नई सीरीज में देने का ऐलान किया है। इसमें ट्रिपल या फिर डुअल कैमरा सेटअप हो सकता है। आईफोन 11 में OLED या LCD वाले डिस्प्ले मिलेंगे और साथ ही में शानदार परफॉर्मेंस के लिए A13 processor मिल सकता है। इसके अलावा लोगों को नए आईफोन में लेटेस्ट सिक्योरिटी फीचर्स होंगे। एप्पल आईफोन में सैमसंग स्मार्टफोन्स की तरह ही रिवर्स चार्जिंग फीचर दिया हुआ है। इससे आप दूसरे गैजेट से भी अपना फ़ोन चार्ज कर सकते हैं। खबरों के मुताबिक आईफोन में 5G connectivity नहीं होगी। एक रिपोर्ट के मुताबिक एप्पल ने पहले ही प्रेशर सेंसिटिव इंटरफेस को पहले लॉन्च हुए आईफोन में दिया था, लेकिन अब कंपनी इस स्पेसिफिकेशन को बंद करने वाली है। इसकी जगह इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिल सकता है। आईफोन 11 की कीमतों की बात करें तो इसकी शुरुआती कीमत एक लाख एक हज़ार नौ सौ नब्बे हो सकती है। आईफोन 11 की लॉन्चिंग रात साढ़े दस बजे से शुरू हो सकती है और इसका लॉन्चिंग इवेंट आप बिना किसी चार्ज के एप्पल के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.